आज हम आपको बताएंगे कि श्री यंत्र जो यंत्रों का राजा कहलाता है, जिस घर में होता है, जिस घर में उसकी पूजाज अर्चना की जाती है, उस घर में साख्षात लक्षमी का वास होता है. एसा क्यों? इसके पीछे एक पावराणी कता प्रचलत है, कि एक बार मा लक्षमी रुष्ट होकर बेकुंठ दहाम चली गई, और प्रित्वी पर त्रहीमान त्रहीमान होनी लगा. सभी लोगों से स्री हर ली गई, बेहाल हो गए सब लोग, ऐसे में वो लोग गुरु वशिष्ट के पास गए. गुरु वशिष्ट से निवेदन के अप्रात्ना के, कि आप मालूम कीजिए कि एसा क्यों हो रहा है, कि घरों में मा लक्षमी का वास नहीं दिखाई दे रहा है. गुरु वशिष्ट ने अपनी योग विद्या से जाना की मा लक्षमी बेकुंट धाम में रुष्ट होकर चली गई है. गुरु वशिष्ट ने कहा, ठीक है, मैं इस समद्ध में कुछ करता हूँ. गुरु वशिष्ट बेकुंट धाम गए, वहाँ उन्होंने हर त्रह से मा लक्षमी को प्रसंद करने की कोशिश की. और आगरह किया, कि हे देवी, आप भू लोग पर पधारिये, वहाँ पर रहने वाला हर प्राणी आपके बिना त्रही मान त्रही मान कर रहा है. मा लक्षमी बहुत रुष्ट थी, वो नहीं मानी. लेकिन वशिष्ट जी को खयाल आया, कि चलो मैं विश्णु भगवान की तपश्या करता हूँ. शायद विश्णु भगवान उनको बना कर भू लोग पर भेज दे. उन्होंने विश्णु भगवान की पूजा की, तपश्या की विश्णु भगवान प्रसन हुए. उन्होंने अपनी व्यथा सुनाई कि हे प्रपो, मा लक्षमी रुष्ट होकर बैकुन्त दाम आ गई है. भू लोग पर सभी लोग स्रीहीन हो गए हैं. आप इन्हें किसी भी तरह से वापस भेज़ी हैं. भगवान विश्णु ने बहुत अनुने विने किया, लेकिन मा लक्षमी इतनी रुष्ट थी कि वो किसी भी हाल में भू लोग पर जाने के लिए ततपर नहीं. गुरु वशिष्ट का यह प्रियास भी निस्फल हुआ. वे भू लोग पर आये रिश्यों से मन तरना की. देवों के गुरु ब्रहस्पती भी थे. उन्होंने कहा कि मा लक्षमी को भू लोग पर लाने का केवल अब एक ही तरीका है. सबने उत्सुक्ता से पूछा, बताइए कौन सा तरीका है वो. उन्होंने कहा कि हमें स्रीयंत्र का निर्मान करना चाहिए और उसकी पूजा अर्षना करनी चाहिए. यही एक तरीका है. पहली बार श्रीयंत्र के से बनता है. गुरु प्रहस्पती की देखरेक में श्रीयंत्र का निर्मान हुआ. और विधी विधान से उसकी पूजा अर्षना हवन यग्य सुरू हुए. पूजा अर्षना पूरी हुई भी नहीं कि तब तक मा लक्ष्मी भूलोग पर वहां जहां स्रीयंत्र की पूजा हो रही थी प्रकट हुई. सबने आश्चर यह से देखा। तब उन्होंने कहा देखो ये श्रीयंत्र मेरा आधार है और श्रीयंत्र में मेरी आत्मा का वास होता है। जहां स्रीयंत्र की पूजा होती है, उस घर से, उस लोक से मैं कभी भी अलग नहीं रह सकती हूँ। तब से अब तक स्रीयंत्र की यह महिमा बनी हुई है और हम मनुश्य अगर इसकी इस्तापना करना चाहते हैं तो श्रेष्ट समय तो दिपावली का समय होता है। जब भाजार से हमें चांदी का या तांबे का स्रीयंत्र लाकर मा लक्ष्मी के साथ में विराजित कर उसकी इस्तापना करने चाहिए। जहां तक हो सके चांदी का स्रीयंत्र सर्वस्रेष्ट रहता है। उसके बाद रोजाना प्रति दिन ठीक वेसे ही स्रीयंत्र की पूजा धूप बत्ती करें जैसे की हम अन्य देवी देवताव की करते हैं। फिर देखिए आपका घर आपका व्यापार धन धन्य से भरपूर रहेगा। चारों तरब सुक समर्द्धी रहेगा। यह है श्रीयंत्र की बहुत बड़ी महिमा है। और हम यह कह सकते हैं कि जहां श्रीयंत्र है वहां मालक्षमिका वास। बता है। जैसे किष्णा।